हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Pustak gyan में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास नाइन्थ के इंग्लिश बुक लिटरेचर रीडर का poem song of the rain का हिंदी एक्सप्लेनेशन। दोस्तों, इस कविता के जो रचयिता हैं उनका नाम है कहलील गिब्रान। इन्हीं के द्वारा लिखा गया एक बहुत ही खूबसूरत कविता है। यह कविता प्रकृति के इर्द गिर्द रची गई है। इसमें बताया गया है कि जो वर्षा है ये प्रकृति की गोद में पैदा होती है और यह प्रकृति के लिए बहुत खुशी लाती है। उसका पूरा जीवन उसी स्थान पर बीत जाता है, फिर भी उसे कोई पछतावा नहीं होता है। वो अपने इस छोटे से जीवन काल के दौरान माँ प्रकृति के बगीचे को सुशोभित करने के लिए बहुत ही खुश रहता है। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और कविता को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले थोड़े से हम लोग कवि के बारे में भी जान लेते हैं, जिनका नाम है कहलील गिब्रान। इनका जन्म 6 जनवरी अठारह सौ तिरासी यानी कि 1883 को लेबनान के बिसरी में हुआ था। चूँकि शुरुआत में वो बहुत ही गरीब थे और गरीब होने के कारण उनकी जो शिक्षा थी केवल एक गांव के पुजारी तक ही सीमित रही थी, जो उन्हें सीरियाई और अरबी भाषाओं के साथ-साथ धर्म और बाइबल के बारे में भी पढ़ाते थे। जब वो 8 साल का थे तब उनके जो पिता जो थे उनको टैक्स चोरी के लिए गिरफ्तार कर लिया गया और उनकी सारी जो प्रॉपर्टी थी वो जब्त कर ली गई। उनकी माँ ने उन्हें यूएस ले जाने का फैसला किया। वे अठारह सौ पंचानवे में बोस्टन पहुंचते हैं। सन 1904 में बोस्टन में उन्होंने अपनी पहली कला प्रदर्शनी की। उन्होंने पेरिस में ऑगस्ट रोडिन से आर्ट की शिक्षा प्राप्त की। 1912 में वो न्यूयॉर्क में बस जाते हैं, जहां उन्होंने खुद को लेखन और चित्रकला के लिए समर्पित कर दिया। उन्होंने शुरुआत में अरबिक भाषा में लिखा, लेकिन 1918 के बाद उन्होंने ज़्यादातर इंग्लिश में लिखना शुरू किया। उन्होंने 1920 में महगर नामक एक सोसाइटी बनाई अरब लेखकों के लिए। 10 अप्रैल 1931 में उनकी जो है मृत्यु हो जाती है। अब चलिए इस कविता की तरफ देखते हैं और देखते हैं कि सॉन्ग ऑफ the rain में किस किस चीज, जो चीज़ है इसके बारे में जिक्र किया गया है। पहली पंक्ति में बताया गया है कि बारिश कहती है कि वो चांदी के धागों का रूप लेकर स्वर्ग से देवताओं के आदेश पर आया है। एक बार जब वो जमीन पर पहुंच जाता है तो उसे प्रकृति के क्षेत्र और घाटियों को सुशोभित करने के लिए माँ प्रकृति द्वारा उपयोग कर लिया जाता है।
बारिश कहता है कि वो उस मोती की तरह है जो देवी ईस्टर के मुकुट पर लगा हुआ है, परंतु जिसे डॉन की बेटी ने मुकुट से निकाल लिया है और अपने बगीचे को वो सजाती है। अगले श्लोक में बताया गया है कि बारिश का कहना है कि उसके जो आंसू हैं वो पहाड़ियों पर हंसी लाते हैं, उनकी जो विनम्रता है इससे फूलों को खुशी मिलती है और उनके जो धनुष है, इंद्रधनुष है, उसके प्राकृतिक जो दुनिया के जब प्रत्येक लोग देखते हैं तो वो प्रसन्न हो उठते हैं। आगे जो है इसमें बताया गया है कि बारिश कहता है कि वो धरती और बादल दोनों के बीच में एक दूत का काम करता है। वो दोनों के प्रेम पत्र एक दूसरे को भेजता है। हालांकि बारिश उन दोनों को व्यक्तिगत रूप से राहत प्रदान करती है, वह मैदान की प्यास को बुझाती है और वो बारिश के जन्म, बारिश को जन्म देकर बादल को एक ऐसी अवस्था में लाती है ताकि वो बरस पड़े। बारिश का कहना है कि उसका जो आगमन है हमेशा आसमान के गर्जन के बाद होता है, ठीक उसी तरह जैसे इंद्रधनुष उस समय की चेतावनी देता है जब बारिश चली जाती है। बारिश का जीवन चक्र मानव जीवन के जितना छोटा है। मानव पृथ्वी से पैदा होता है और बारिश किसी और तत्वों से पैदा होता है। बारिश और मानव जीवन दोनों हमेशा के लिए जारी नहीं रह सकते। एक ऐसा समय आता है कि दोनों को, बारिश और मनुष्य को, इस जीवन को छोड़कर जाना ही होता है। अगले पंक्ति में आ, बताया गया है कि बारिश कहता है कि उसका जो जीवन है वो समुद्र की गहराई से शुरू होता है, फिर वो हवा में उठाया जाता है और हवा के साथ चलता रहता है। जब वो पृथ्वी के ऊपर उड़ता है तो वो देखता है कि किस फील्ड को उसकी ज़रूरत है, और जब उसे ऐसा कोई फील्ड मिल जाता है तो वो नीचे आ जाता है और छोटे फूलों और पत्ते को अपने गले से लगा लेता है। अगले पंक्ति में बारिश कहता है कि वो हर मानव परिवार की खिड़कियों को छूता है और उनके और उनमें जो रहने वाले जो निवासी होते हैं उनको उनके आगमन पर राहत मिलती है। हर जीवित आदमी वर्षा की आवाज़ सुन सकता है, लेकिन उनमें से केवल भावनात्मक लोग ही इसको सराहते हैं तथा इसे महसूस करते हैं। बारिश कहता है कि वो वातावरण के गर्म हवा से पैदा हो पैदा होता है, लेकिन वो अपने धीरे-धीरे जल से उस गर्मी से छुटकारा दिलाता है।
वर्षा यहाँ अपनी तुलना किसी स्त्री से करता है। जिस तरह से स्त्री अपनी शक्ति को मनुष्य से लेती है, लेकिन फिर उस शक्ति का उपयोग कर मनुष्य को वो हरा देती है। बारिश कहती है कि जब समुद्र उल्लास करता है, खुश होता है और अपनी सांस को छोड़ देता है, तो बारिश के जन्म की प्रक्रिया शुरू होती है। बारिश भी मैदान को हंसने का मौका देती है। अंत में बारिश वास्तव में स्वर्ग में देवताओं द्वारा रोए गए आंसू का एक प्रकार ही माना गया है। सबसे अंतिम पंक्ति में बारिश ऐसे बोल रहा है जैसे वो कोई पात्र सिग्नेचर कर रहा हो। वो समुद्र को अपना प्यार देता है, मैदान के हंसी और स्वर्ग के आंसू के साथ अपने प्यार को प्रदान करता है, जो सभी मानव जो व्यक्तित्व है उनके लिए आवश्यक है। तो दोस्तों, यह था इस पोएम का हिंदी एक्सप्लेनेशन। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक हमारे चैनल पर बने रहिए और हमारे वीडियो को देखते रहिए। तब तक के लिए दोस्तों, हमारे चैनल पर बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।